हेलो नमस्कार, आइए जानते हैं आज के इस वीडियो में कि munger university के Part 1 और Part 2 और जो भी बैकलॉग वाले स्टूडेंट हैं वो अपना एग्जामिनेशन फॉर्म अप्लाई कैसे करेंगे और किस प्रकार से अपना Payment करेंगे, जो कि इसका जो भी Payment फेल्ड होने का चांस है वो वहाँ पे बहुत कम हो जाए। और जानेंगे कि आप सभी का जो भी बैकलॉग वाले हैं उनका कैसे अप्लाई करना है, क्योंकि इनका जो भी यहाँ पे ऑप्शन है वो यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो आप सबको इसके बारे में बताएंगे कैसे आप सबको अप्लाई करना है। तो वीडियो में बने रहेगा अंतिम तक, तो ताकि आप सबको सही जानकारी मिल पाए। सबसे पहले तो आप सभी को Payment करने के लिए यानी कि एग्जामिनेशन फॉर्म अप्लाई करने के लिए आईडी को ओपन कर लेना है। आईडी को जैसे ही ओपन कर लीजिएगा तो यहाँ ऑप्शन दिया जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं पे एग्जाम फी Part 2, ये सेशन 20 से 23 वाले का है, Part 2 वाले का। और जानेंगे कि जो भी स्टूडेंट प्रमोटेड वाले हैं Part 1 या फिर जो भी Part 2 प्रमोटेड है 19 से 22, उनको कैसे करना है तो उसके बारे में भी बात करेंगे। तो सबसे पहले इन पे क्लिक करना, इस पर जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आप आगे आप सभी को एग्जामिनेशन फॉर्म यहाँ पे खुल करके सामने आ जाएगा। जो भी आप सभी का सब्जेक्ट होगा वो सारे यहाँ पे डिटेल देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे फी स्टेटस में पेंडिंग दिखाई देगा, तो उसके पहले आप सभी को इसमें चेक मार्क्स कर लेना है। उसके बाद अप्लाई एग्जामिनेशन फॉर्म पर, पर क्लिक कर देना। उसके बाद आप सभी को कॉलेज विजिट करना है। कॉलेज में आप सभी को यदि आप लोग Part 2 वाले हैं तो Part 2 वाले डॉक्यूमेंट जमा करेंगे, एडमिशन स्लिप और जो भी Part 2 का एडमिशन स्लिप है और जो भी आप सभी का रजिस्ट्रेशन स्लिप है वो जाके कॉलेज में जमा कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप सभी का पे का ऑप्शन दिया जाएगा। चलिए मैं आप सभी को नेक्स्ट प्रोसेस दिखाता हूँ क्या करिएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार के ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। उसके बाद आप सबको पे फी पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप सबको किस प्रकार से Payment करना, चलिए मैं आप सबको वो बताता हूँ। उस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आप सबको यहाँ पे तीन ऑप्शन देखने को मिलेगा। उसके बाद आप सबको यहाँ पे बीच वाले ऑप्शन पर चले जाना है। यहाँ पे देख पा रहे होंगे पे V I A I R पे, इस पर क्लिक करना। इस पर क्लिक करने के रिडायरेक्ट कर देगा, यहाँ पे इस पेज पे कर दिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप सभी को बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं एक ऑप्शन है यूपीआई आईडी का, credit card, debit card, net banking, wallet, pay later. जो भी माध्यम से आप सभी लोग Payment कराएंगे तो वहाँ से कर सकते हैं। यदि आप लोग डेबिट कार्ड से करेंगे तो फंसने का चांस इसमें बहुत कम होता है, या आप लोग यूपीआई से करेंगे तो उसमें भी यहाँ पे फंसने का चांस कम रहता है। तो यहाँ पे आप सभी को यूपीआई पर क्लिक कर देना है। यूपीआई पे जैसे क्लिक कीजिएगा तो आप लोग का जो भी यूपीआई आईडी आई वो यहाँ पे डालना। यहाँ पे आप सभी को यूपीआई आईडी पर क्लिक करने के बाद सभी का यहाँ पे दिखाई देगा, जो भी गूगल पे है, पेटीएम है, जो भी फ़ोन पे है, भीम यूपीआई है, व्हाट्सएप है, जो भी आप लोग का यूपीआई आईडी है वो यहाँ पे आप सभी को यहाँ पे डालना है। उसके बाद एक ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा मेक Payment नीचे, इस पर क्लिक करने के बाद आप सभी जिस भी माध्यम से आप लोग यदि फ़ोन पे से Payment कटाना चाहते हैं तो वहाँ पे आप सभी को एक नोटिफिकेशन चला जाएगा Payment का, और वहाँ पे आप सभी लोग अपना पिन डाल करके जो भी Payment है वहाँ से कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आप सभी को सेकेंड चलने लगेगा। यहाँ पे देख सकते हैं जैसे ही वहाँ से आप सभी लोग Payment कर देते हैं तो यहाँ पे सक्सेसफुल हो जाएगा। उसके बाद आप सभी को किसी भी प्रकार का यहाँ पे बैक या फिर यहाँ पे यहाँ पे बैक प्रेस नहीं करना है और यहाँ पे कंप्लीट होने देना है। जैसे ही आप सभी लोग ऑटोमेटिक कंप्लीट हो जाता है तो आप सभी एक रिसिप्ट देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं इनका जो भी Payment है वो सक्सेसफुल हो चुका है। यहाँ पे इस प्रकार से आप सभी को सक्सेसफुल का मैसेज देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे आप सभी को क्लिक here for receipt, इस पर क्लिक करके आप सभी लोग अपना प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। और आप सभी को बताना चाहूँगा कि जो भी स्टूडेंट बैकलॉग वाले हैं, यदि आप लोग का यहाँ पे लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया या फिर पे एग्जाम फी का ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आप सभी लोग को यहाँ पे वेट करना है। आप सभी का जब तक नहीं इसमें लिंक एक्टिवेट किया जाएगा तब तक आप सभी का जो भी एग्जामिनेशन फॉर्म है वो यहाँ पे नहीं दिखाया जाएगा और ना ही आप सभी लोग फॉर्म भर सकते हैं। आप सभी लोग सिर्फ वेट कीजिए और यहाँ पे लिंक एक्टिवेट किया जाएगा। और बता दें कि जो भी स्टूडेंट यहाँ पे घबरा रहे हैं उनका यहाँ पे बता दूं इनका जो भी लेट है यहाँ पे जो भी लास्ट डेट है वो बढ़ाया जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो भी लिंक एक्टिवेट है वो यहाँ पे लेट से किया गया है, जिसके कारण बहुत सारे स्टूडेंट एडमिशन समय पर नहीं ले पाए हैं। तो इनके लिए इनका जो भी डेट है वो बढ़ाया जाएगा आगे भी। और जो भी स्टूडेंटों ने अपना जो भी एग्जाम फॉर्म फिलअप नहीं किए हैं वो भी यहाँ पे चेक करते रहें आईडी ओपन करके, जिसका भी पे एग्जाम फी का ऑप्शन आता है तो वो यहाँ पे अप्लाई करके अपना कॉलेज चले जाएं और कॉलेज में डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा लें, उसके बाद अपना Payment कर दें। Payment कर रही है करने के माध्यम से आप सभी लोग किसी भी प्रकार का बैक प्रेस नहीं कीजिएगा, नहीं तो Payment फेल्ड हो जाएगा। यदि आप लोग का रिसिप्ट नहीं निकल रहा है तो दोबारा से आइए चौबीस घंटे के बाद और यहाँ पे आप सभी लोग पे, पे का ऑप्शन दिखाई दे रहा हो तो इस पर क्लिक कीजिए, तो दोबारा आप सभी का जो भी रिसिप्ट है वो निकल जाएगा। इस प्रकार से आप सभी लोग अप्लाई एग्जामिनेशन फॉर्म करके पे आओ Payment कर सकते हैं और अपना Payment रिसिप्ट निकाल सकते हैं। I hope कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप सभी लोग समझ पाए होंगे। वीडियो समझ में आई तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, जिन्हें भी यहाँ पे मैं Payment करने में परेशानी हो रही तो उनको यहाँ पे समय पर सही जानकारी मिल पाए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।